सो, आज वीडियो में हम लोग डिस्कशन करेंगे कि अब बहुत शॉर्ट पीरियड में हम लोग को करना है तो किस तरीके से आपको रिवीजन करना चाहिए, रिवीजन में कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को आपको देखना है और किस तरीके से आपको पढ़ने की स्ट्रैटेजी बनानी चाहिए। Although I have discussed it many times, तो अगर आप ऑन अ ब्रॉड लेवल बात कर रहे होगे तो इसमें आपको if you are talking about the numerical aspects, तो आपको न्यूमेरिकल एस्पेक्ट्स में you can refer to twenty years PYQs आप जो देख रहे हो, पीवाईक्यूज आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को लगा रहे होगे। और जैसे कि अगर आप टेक्सटाइल केमिकल प्रोसेसिंग की बात करते हो तो उसमें add on, add on percentage का क्वेश्चन आता है। जैसे आपका हंड्रेड के जी का फैब्रिक है, सो उसमें कह दिया फोर परसेंट एड ऑन है और उसमें कभी-कभी आपको एम एल रेशियो दे देते हैं और उसके हिसाब से आपको कैलकुलेशन करना होता है। सेकंड जो डी एम डी एच यू का टाइप के क्वेश्चन आ रहे होते हैं पेपर में, डी एम डी एच यू आपसे दिया जा रहा है तो आपको उसमें नंबर ऑफ क्रॉसलिंक्स निकालने होते हैं, उस टाइप से क्वेश्चन आप प्रैक्टिस करके चलोगे। सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट है वो आपको टेक्सटाइल के कैलकुलेशन एस्पेक्ट्स को भी आपको पढ़ना पड़ेगा। कैलकुलेशन एस्पेक्ट आपको टेक्स्ट को एनी में कैसे कन्वर्ट करना है, जैसे हम टेक्स्ट की बात कर रहे होते हैं तो वो हो जाता है five ninety point five upon N E, आप इस तरह से कैलकुलेट करते हो। तो कभी-कभी एनी और टेक्स्ट की वैल्यू बराबर दिया था तो उसमें पूछ रहा था व्हाट इज द वैल्यू, तो आप इस हिसाब से डायरेक्ट आप कैलकुलेशन कर लेते हो। ये भी गेट का इस तरह से आया हुआ क्वेश्चन है। आपको ये भी पता होना चाहिए ली में कितने यार्ड्स होते हैं। जैसे अगर आप बात करो one lee is equal to one twenty yards का आप कैलकुलेशन कर रहे होते हो। So this is something that is important. अगर इसी में और कैलकुलेशन करते हैं तो आपको uh, सारे कन्वर्जन्स पता होने चाहिए। कन्वर्जन्स किस तरीके से कि आपको uh, इंच को एम एम में किस तरीके से आप कन्वर्ट करते हो, एम एम को सेंटीमीटर में क्या डिफरेंस होता है, यार्ड्स में किस तरीके से आप लेते हो, ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। आई होप आप समझ पा रहे हो। जैसे आप टेक्सटाइल, इसी के बाद हम टेक्सटाइल टेस्टिंग में कैलकुलेशन करते हैं तो ए एफ आई एस क्या होता है, यूनिफॉर्मिटी रेशियो क्या होता है, यूनिफॉर्मिटी रेशियो आप कैसे निकालते हो, स्पान लेंथ से कैलकुलेट करते हैं हम लोग। स्पान लेंथ कैसा होता है, फिफ्टी परसेंट स्पान लेंथ हो गया, two point five percent span length, मतलब अगर आप इसी में कैलकुलेशन कर रहे हो तो कितनी कि, कितना आपका यूनिफॉर्मिटी रेशियो रह रहा होता है। अगर आप कॉटन की बात करते हो तो जीरो पॉइंट फोर से जीरो पॉइंट फाइव, फोर्टी से फोर्टी फाइव से फिफ्टी परसेंट की आप कैलकुलेशन बता रहे होते हो। टेक्सटाइल केमिकल प्रोसेसिंग में बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं आपकी। जैसे आप टेक्सटाइल में आप आइस कलर्स बात करते हो तो किसको कहते हैं, एजोइक डाइज को हम लोग आइस कलर्स बोलते हैं। एक प्रिंटिंग में, प्रिंटिंग में पूछता है कि कौन-कौन से एजेंट्स आप लेते हो, जैसे आप ग्लिसरीन यूज कर रहे हो तो वो हाइग्रोस्कोपिक एजेंट की तरह आप यूज कर रहे होते हो उसको। तो these are the numerical aspects. Dyeing आप किस तरीके से करते हो, कौन सी टाइप्स ऑफ डाइंग होती है, कहाँ फॉल्ट्स होते हैं, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आपके फॉल्ट्स हो जाते हैं जो पेपर में बहुत ज्यादा पूछता है, तो ये है। और एक क्वेश्चन जो आपका पॉलीमराइजेशन से आ रहा होता है, पॉलीमराइजेशन, तो पॉलीमराइजेशन में आप बात करोगे तो कौन कौन से पॉलीमराइजेशन है, जैसे आप नायलॉन सिक्स को आपको बनाना है तो नायलॉन सिक्स कैसे रिंग ओपनिंग पॉलीमराइजेशन से बनाओगे, नायलॉन सिक्स सिक्स आप पॉली कंडेंसेशन से बनाओगे। जो नायलॉन सिक्स का मोनोमर है वो कैप्रोलैक्टम है, क्या इसका फॉर्मूला होता है, C H two whole five.
एनएच और सीओ, आप इस तरह से करते हो। इसी तरह आप पॉलिस्टर लोगे तो पॉलिस्टर, पॉलिस्टर की आप बात करोगे, अगर आपने पॉलिस्टर लिया तो पॉलिस्टर में दो रूट होते हैं, वो आपके लिए समझना इंपॉर्टेंट है। टीपीए रूट और डीएमटी रूट की बात करते हैं, कौन सा बेनिफिशियल होता है। और ये असर्शन रीजन में ये क्वेश्चन आते हैं आपके, ये, ये आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखना तो उसमें आपको असर्शन रीजन में पॉलिस्टर का मेल्टिंग पॉइंट कितना होता है, 255 डिग्री सेल्सियस की बात करते हो आप पॉलिस्टर की। अगर मेल्टिंग पॉइंट, नायलॉन 6 का मेल्टिंग पॉइंट कितना होता है, 215, टीजी कितना होता है नायलॉन 6 का, आप टीजी की बात करो। I am going so fast अपने, तो आपको इस तरीके से पढ़ना, ये कॉन्फिडेंस, ये बूस्टअप जरूरी है। आप इस चैनल को भी सपोर्ट कीजिएगा। I am trying my best कि आप इस तरीके से आपको अच्छे से अच्छा मिले। सो टीजी अगर आप कैलकुलेट करोगे तो ये इसका 60 डिग्री सेल्सियस इसका टीजी हो जाता है। कितने परसेंट आरएच पे बात करते हो, 65% आरएच और 20 डिग्री सेल्सियस, ये स्टैंडर्ड आरएच होता है पीएच जो आप बात कर रहे हो। और टीजी नायलॉन 66 का 75 डिग्री सेल्सियस की आप बात करते हो, टीएम 265 डिग्री होता है। अगर आप पॉलिस्टर में हम लोग कैलकुलेट कर रहे थे तो पॉलिस्टर में आपने जब बताया तो पॉलिस्टर में दो तीन चीजें इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले पहले तो आप पॉलिस्टर बनाते कैसे हो ये आपको पता होना चाहिए, पॉलिस्टर का पूरा रूट कैसा है। फिर पॉलिस्टर की आपको डाइंग करनी है तो पॉलिस्टर की डाइंग इतनी आसानी से हो नहीं सकती है, आपका ईस्टर ग्रुप प्रेजेंट होता है इसमें, तो आप इसको डिस्पर्स डाई से डाई कर रहे होते हो, डिस्पर्स डाई। अगर इसी में आइसोथर्म की बात करते हैं तो आइसोथर्म में इसमें आइसोथर्म में आपका ये नर्स्ट आइसोथर्म बनता है, नर्स्ट आइसोथर्म बनाता है। नर्स्ट आइसोथर्म में क्या होता है, नर्स्ट आइसोथर्म में DF is equal to DS की बात करते हैं, डाई इन फाइबर और डाई इन सोल्यूशन की बात करते हैं, DF is equal to DS, ये आपका नर्स्ट आइसोथर्म हो रहा होता है। तो this is how we calculate these things. अच्छा, इसी में जो आप कैलकुलेट बात करते हो कि पॉलिस्टर की डाइंग कैसे, तो 70 डिग्री सेल्सियस पे करते हैं। इसका जो मोनोमर होता है पॉलिस्टर का टर्थेलिक एसिड और इथाइलिन ग्लाइकॉल होता है, ये क्रिस्टलाइन पॉलीमर है, हाइड्रोफोबिक होता है। डिस्पर्स डाई करते हैं, डिस्पर्स डाई करते हैं क्यों? क्योंकि इसमें आयनिक ग्रुप प्रेजेंट नहीं होता है, बट पोलर ग्रुप्स प्रेजेंट होते हैं। डिस्पर्सिंग एजेंट्स यूज कर रहे होते हो। डिस्पर्सिंग एजेंट्स कौन कौन से आप ले रहे होते हो इसमें पॉलिस्टर में? सर्फेक्टेंट लेते हो या वाटर सोल्यूबल पॉली इलेक्ट्रोलाइट्स को भी ले लेते हो। इसमें जो डाई होती है ये आपको पता होना चाहिए, डाई जो है ये पार्टिकल फॉर्म में हो रही होती है, पार्टिकल फॉर्म में डिजॉल्व नहीं होती है, इसीलिए इसको नर्स्ट आइसोथर्म में बनाते हैं इसको। अच्छा, डाइंग के लिए मशीन कौन से यूज करते हैं? H T H P dyeing machine use करते हैं, कैरियर की भी हेल्प करते हैं। इसी में रिडक्शन क्लियरिंग भी आप कर रहे होते हो आगे, आपको ये पता होगा। अच्छा, अगर आप डाइंग करते हो तो पीएच कितना लेते हैं? तो पीएच आप लेते हो 4 से 4.5 तक का पीएच लेते हो, टेम्परेचर आप 130 डिग्री सेल्सियस के आसपास ले रहे होते हो। अच्छा, डाइंग का प्रोसेस की बात कर रहे हैं तो डाइंग एक एक्सोथर्मिक प्रोसेस है, तो ये चीज़ पता होनी चाहिए, थर्मोडायनेमिक प्रोसेस है। कैरियर का यूज क्या होता है, कैरियर क्या करता है इसमें, अगर आप बात करें क्वेश्चंस में तो कैरियर क्या करता है, it increases the rate of the dye uptake of the disperse dyes on the hydrophobic fibres. तो ये एक जरूरी है। uh, ये करते हैं बेसिकली इसका फंक्शन क्या होता है, कैरियर क्या करते हैं, इंटरचेन फोर्सेस को रिड्यूस कर देते हैं फाइबर के अंदर में। तो ये एक इंपॉर्टेंट है, डाइंग एक एक्सोथर्मिक प्रोसेस है। आपको एक रेट ऑफ डाइंग आपने पढ़ा है, गिब्स फ्री एनर्जी की भी बात करी थी, delta G is equals to delta H minus T delta S की बात करे थे हम लोग। तो इस पे भी, इस पे भी क्वेश्चन आया था अभी आप टू ईयर्स 2022 में एक न्यूमेरिकल आंसर टाइप का इसी तरह क्वेश्चन आया था जिसमें आपको डेल्टा एस और डेल्टा जी के बीच में कुछ रेशियो पूछा गया था। ये डायरेक्ट क्वेश्चन था, वो बनाने की कोशिश करते हैं आपको कि this seems to be like very much difficult but it is not exactly so that it looks forward from. तो आई होप आप चीज समझ पा रहे हो कि क्या चीजें इंपॉर्टेंट है। इफ यू वांट टू, अगर हम लोग इसी तरीके से इन डेप्थ बहुत ज्यादा चीजों को डिस्कशन कर रहे होते हैं तो if you want to join तो you can join our detailed course as well. So उसमें हम लोग एक एक चीज़ को बहुत डीप में पढ़ रहे होते हैं। तो if you are interested तो you can join from the link below. So I wish you all the best. नहीं तो आप ये सारा मटेरियल आपका एनपीटीईएल से भी आप सर्च कर सकते हो, बहुत ज़्यादा चीज़ों को आप सर्च कर सकते हो, बट एक चीज़ जो ज़रूरी है वो आपका डेडिकेशन ज़रूरी है, लास्ट की कंसिस्टेंसी ज़रूरी है, है? तो it is this branch is not so much difficult that it seems to be. अगर if you still want guidance तो I am there to help और uh, पढ़ते रहिए। I wish you all the very best. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, till then keep learning. Thank you.